आप सबको खुशामदीद कहता हूँ अपने चैनल में। तो आज redmi note 10 मेरे पास मौजूद है। रिक्वेस्ट ये थी कि जो xiaomi eu rom release हुआ है लेटेस्ट, वो फ्लैश करें, क्योंकि वो रिकवरी फॉर्मेट में फ्लैश हुआ है और इसके redmi note 10 के android 12 के लिए अब कस्टम रिकवरी जो टीम विन रिकवरी है वो भी पोर्ट हो गई है। तो मैं आज की वीडियो में बताऊंगा कि कैसे हम कस्टम रिकवरी को फ्लैश करेंगे स्टॉक रोम के ऊपर और कैसे हम xiaomi eu rom जो है, जो लेटेस्ट है, जो रिकवरी फॉर्मेट में है, वो हम कैसे फ्लैश करेंगे redmi note 10 के ऊपर। मैं सिर्फ आपको ये दिखाना चाह रहा था कि इस वक्त मेरा सेट जो है वो फुल टाइम स्टॉक रोम पर है, स्टॉक रिकवरी मौजूद है। मैं इसे अभी रीस्टार्ट करूँ जनाब। तो redmi note 10 पे अगर आप xiaomi eu rom flash करेंगे तो आपको स्टॉक रोम पे गूगल डायलर मिलता है और साथ में गूगल मैसेजिंग एप्लीकेशन। तो xiaomi eu rom जब आप फ्लैश करेंगे तो आपको स्टॉक मी डायलर मिलेगा, स्टॉक मी एसएमएस एप्लीकेशन मिलेगा और साथ में कॉल रिकॉर्डिंग की सहूलत भी मिलेगी redmi note 10 के ऊपर। अगर आप ये रोम फ्लैश करना चाहते हैं तो सबसे जो अहम काम है वो है सेट का bootloader को अनलॉक करना, क्योंकि विदाउट अनलॉक bootloader ये मेथड अप्लाई नहीं होगा। आपको नहीं पता कैसे अनलॉक होगा तो tutorial video का लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, वो वीडियो देखें। अपने सेट का bootloader ज़रूरी अनलॉक करें। जब तक आप xiaomi eu ported ROM use करेंगे bootloader अनलॉक रहेगा, रिमेन। xiaomi eu rom हो गया या कस्टम रोम हो गया, आप bootloader को री री लॉक नहीं करेंगे। अगर आपने री लॉक कर दिया तो सिस्टम डिस्ट्रॉय हो जाएगा। ठीक है जी। तो अब आपने अगर ये चीज़ कर दी हो तो साथ साथ में मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, साथ में यूट्यूब की बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा और सेलेक्ट ऑल को सेलेक्ट कर दीजिएगा। शुक्रिया। तो जनाब अब डेटा ज़रूरी है सेव करना। इंटरनल स्टोरेज का सारा डेटा जो है वो वॉश आउट हो जाएगा। Better to save the data. Battery check कीजिएगा, मिनिमम 50% का चार्ज होना ज़रूरी है। इसके अलावा सेटिंग्स में जाइएगा, ऑब्वियसली आपने lock screen password या फिंगरप्रिंट स्कैनर यूज़ करते होंगे तो password सिक्योरिटी में जाकर स्क्रीन लॉक को टर्न ऑफ ज़रूरी कर दीजिएगा। फिर बैक करके इन केस अगर आप mi account यूज़ करते हैं then sync your Mi account once and then remove it, must remove it. Same way go to account sync और google account को भी सिंक करके रिमूव कर दीजिएगा। तो आपने अगर ये चीज़ें कर दी हो, एक नज़र में आपको अपने सेट का MIUI version भी दिखाता चलूँ। मेरा सेट जो है वो स्टॉक रोम पर अपडेटेड है, 13.0.7 है। अब ज़रूरी नहीं कि आपका सेट जो है वो 13.0.7 पर नहीं है, अगर 13.0.5 पर भी है तब भी ये रोम फ्लैश हो जाएगा।
बशर्त यह है कि आपका redmi note 10 पर android 12 का होना ज़रूरी है और miui 13 वर्जन का होना ज़रूरी है। अब इसका जो स्टॉक ROM है 13.0.9 भी रिलीज़ हो गया है, लेकिन हर किसी के पास वो अभी नहीं आ रहा, कुछ देर बाद आ जाएगा। ठीक है जी, तो अब आगे बढ़ते हैं। ये चीज़ें सारी आपने कर दी हो, मोबाइल फ़ोन को पावर ऑफ कर दीजिएगा और इस प्रोसीजर के लिए हमें डेटा केबल की ज़रूरत पड़ेगी, कंप्यूटर की ज़रूरत पड़ेगी। बग़ैर कंप्यूटर के हम फ्लैशिंग नहीं कर सकते। ठीक है जी, आइएगा कंप्यूटर स्क्रीन की जानिब। ये मेरा डाउनलोडेड फोल्डर है जहां मैंने तमाम फाइल्स Download कर रखे हुए हैं and all the links are provided in my this video description. You can just make a new folder and download all the requires files. अच्छा जी, अब ये xiaomi dot eu ROM है जो 13.0.9 है, custom recovery है, android 12 के लिए है, Platform Tools होगा और Mi Flash. Now let me tell you something about Mi Flash. In case if you are using the Xiaomi mobile phone, if you are connecting the set for the first time with your Windows, there the Windows will must require its driver to be installed. It will not get automatically installed, so you need to install Mi Flash 2017 version. After downloading, extract it and then install this Mi Flash particular version on your Windows, so the set will uh, detect all the drivers, Windows will detect the drivers automatically and it will get installed. And those who have already installed this Mi Flash 2017 on your Windows, do no need to reinstall the Mi Flash. I, I hope you got my point. अब जो है Platform Tools को extract कीजिएगा इसी folder में रहते हुए and then copy this uh, custom recovery from here and paste it into the extracted folder of Platform Tools. जब ये कॉपी हो जाए तो recovery, custom recovery की फाइल नेम को रीनेम कर दीजिएगा। F2 press करके इसे इरेज कीजिएगा। Simply type R E C O V E R Y, simply like that, press enter की। अब आप आइएगा CMD पे और यहाँ राइट क्लिक करके रन एज एडमिनिस्ट्रेटर पे लेफ्ट क्लिक कीजिएगा। Click yes on next window and the black color command window will get open. अब आइएगा मोबाइल फ़ोन की जानिब। Mobile phone must be power off. We need to boot the set into fast boot mode. Hold the cable in your right hand, hold the mobile phone in your left hand. Let me inform you once again कि bootloader का अनलॉक होना ज़रूरी है। Now press and hold the volume down key and connect the cable and the set will soon boot into fast boot mode. Then immediately uh, release the volume down key. Set fast boot में कनेक्ट हो गया है, सॉरी बूट हो गया है और सेट मेरा कनेक्टेड है विंडोज़ के साथ। अब ज़रा यहाँ मैं आपको ये बताता चलूँ, एक नज़र जो है वो ये चीज़ है कि डिवाइस मैनेजर में आइएगा अपने कंप्यूटर के, एंड यहाँ पर जो मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग है वो ये है कि एंड्रॉयड फ़ोन ये ड्राइवर इंस्टॉल हुआ है Android boot loader interface after booting the set into fast boot mode and connecting it with Windows. अगर ये ड्राइवर इंस्टॉल नहीं हुआ आपके पास, then you need to install the drivers first, and I will provide the video link of uh, all the drivers how to install on Windows, right? चलें इसे मैं बंद कर देता हूँ। And coming back towards the command window, set is already booted into fast boot mode and connected with my computer. Now type the command to check the set is properly connected with computer. Type fast boot space devices, check the spelling must be correct. Press enter key and this is the sign that the set is connected with computer in fast boot mode properly, right? अब recovery flashing का जो है सिलसिला शुरू होगा। कमांड टाइप कीजिएगा F A S T B O O T fast boot space B O O T space recovery dot I M G, press enter और ट्रांसफरिंग शुरू हो जाएगी and set will reboot, will start booting into team win recovery. Finally we got the team win recovery. अब आप देख सकते हैं इंटरनल स्टोरेज मेरे पास आ गया है जो कि इनक्रिप्टेड नहीं है, और मैं डबल क्लिक करूंगा तो सारे फोल्डर्स प्रॉपर नेम के साथ नज़र आ रहे हैं। ठीक है जी, चलिए जी, अब मैं अपने डाउनलोडेड फोल्डर में आऊँगा और बैक करके पीछे मेन डाउनलोडेड फोल्डर में जाऊंगा। तो अब custom recovery के स्क्रीन पे आइएगा, यहाँ पर एडवांस पे टैप कीजिएगा, then tap flash current T W R P and swipe कर दीजिएगा। चलिए जी, now the custom recovery is properly flashed and install on the Redmi Note 10. अब आप बैक करके मेन स्क्रीन पे आइएगा, रीबूट पे टैप कीजिएगा and then tap recovery to let the set reboot and boot the custom recovery once again. Custom recovery की स्क्रीन आ गई। Definitely we will get the internal storage on computer screen because the set is connected with the computer. Yes, we got the internal storage. अब मैं डाउनलोडेड फोल्डर में आऊँगा और यहाँ से xiaomi dot eu rom जो है वो कॉपी करूँगा एंड पेस्ट करूँगा मैं अपने मोबाइल फ़ोन के इंटरनल स्टोरेज में। जब तक ये फाइल कॉपी होती है आप मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पे आइएगा, सेटिंग्स पे टैप कीजिएगा, ऊपर फर्स्ट नहीं सेकंड नहीं थर्ड मेन्यू पे टैप कीजिएगा। यहाँ चेक कीजिएगा अगर स्क्रीन टाइम आउट जो है वो सेकंड्स कम है तो इसे मैक्सिमम कर दीजिएगा एंड then also brightness को भी मैक्सिमम कर दीजिएगा। बैक करके अब आप मेन स्क्रीन पे आ जाइएगा, वेट करें फाइल कॉपी हो फिर आगे बढ़ते हैं। फाइनली फाइल कॉपीड हो गई है। Disconnect the cable from mobile phone. Now the computer works done.
अब आइएगा स्क्रीन, मोबाइल फ़ोन के स्क्रीन पर और वाइप पे टैप कीजिएगा, देन एडवांस वाइप पे टैप कीजिएगा, select Dalvik, then select M E T A D A T A and select data. These three partitions need to be select, that's all, right? And then swipe to let the set do the formatting thing. And when it is done, then tap back, go back to the main screen, tap install and scroll down, select the xiaomi.eu ROM for Redmi Note 10 13.0.9 and then swipe to start the flashing. Now it will take a time, you have to wait for it. Let the flashing complete, then we will continue. अगर आपने मेरे बताए हुए तरीके को अपनाया प्रॉपर तरीके से तो आपके पास ये ROM फ्लैश हो जाएगा प्रॉपरली। और अगर आपने ज़रा सा भी कोई मिस्टेक किया वीडियो को स्किप करके तो ये फ्लैशिंग गड़बड़ हो जाएगी और हो सकता है कि फ्लैशिंग ना हो। ठीक है, better to follow me correctly. Thank you. Now after when flashing done, there is one more important part that we need to do, and अगर आपने वो नहीं किया तो रिकवरी दोबारा से ओवरराइट हो भी सकती है या फिर रिकवरी बूट नहीं होगी। सेट जो है वो ब्लैंक स्क्रीन पे हमेशा बूट होता रहेगा। After when flashing complete, go back to the main screen, come here, then tap advance and tap flash current TWRP swipe. Okay, when it is done, go back to the main screen, tap reboot and tap uh, recovery to let the set boot once again into custom recovery. अब यहाँ पर जो मोस्ट इम्पोर्टेंट पार्ट है, when the set booted into custom recovery, tap wipe, then tap format data and type Y E S and tap here. ये बहुत ज़रूरी है वरना ROM बूट नहीं होगा। When it is done, then simply tap reboot system. MIUI 13 और android 12 जब से अपडेट हुआ है तो Xiaomi के मोबाइल फ़ोन जो है शुरू में काफ़ी टाइम जो है स्टे करता है Mi लोगो पे। ये अक्सर मोबाइल फ़ोन के साथ हो रहा है Xiaomi के साथ। तो यहाँ पर भी इसने तकरीबन 40 टू 50 सेकंड्स यहाँ पर वेट किया है और अब सून जो है सेट बूट करना शुरू कर देगा। सी, सेट ने बूट करना शुरू कर दिया है। अब ये फर्स्ट बूट है, टाइम लेगा, वेट कीजिएगा, फर्स्ट बूट कंप्लीट हो फिर आगे बढ़ते हैं। Finally we got the welcome screen and uh, it took around uh, 8 to 9 minutes. First boot ने 8 to 9 minutes लिए। चलें अब मैं सेटअप स्क्रीन को कंप्लीट करता हूँ।
चलें जी, फाइनली जो ROM है वो बिल्कुल परफेक्टली फ्लैश हो गई है और सेटिंग्स में जाके माई डिवाइस पे टैप करूँगा और यहाँ देखिएगा MIUI Xiaomi dot E U thirteen point O point nine और android वर्जन 12 है। मैं अगर फर्दर जाता हूँ ऑल स्पेक्स पे टैप करके तो यहाँ ऑल स्पेसिफिकेशन देख लीजिएगा मेरे मोबाइल फ़ोन की। ठीक है जी, बेस बैंड के नीचे नंबर्स का देखना बहुत ज़रूरी है। जनाब ROM फ्लैश हो गया है, बेहतरीन हो गया है। अब आपके पास जब भी अपडेट आएगा सेट ऑटोमेटिकली बूट हो जाएगा custom recovery में। custom recovery में सेट अपडेट होने के बाद आपने आखिर में वही फ्लैश करंट TWRP करने के बाद सिंपली सेट को रिबूट कर देना है। दोबारा फॉर्मेट डेटा करने की ज़रूरत नहीं होगी। तो custom recovery जो है वो अपनी जगह पे महफूज रहेगी और सेट जो है वो अपडेट होता रहेगा। आपके पास मी डायलर भी आ गया है, Xiaomi dot E U ROM flash करने के बाद कॉल रिकॉर्डिंग की सहूलत भी आ गई है, मी एस एम एस एप्लीकेशन भी आ गया है और ROM लैग फ्री है, बहुत अच्छी ROM है। जो पसंद करते हैं वो डेफिनेटली फ्लैश करेंगे। अपने सेहत का ख्याल रखिएगा, फिर आपसे मुलाकात होगी। खुदा हाफिज़।